हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आई होप बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए किचन के कुछ ऐसे tips and tricks लेके आई हूँ जिसे फॉलो करके आप अपने किचन के कामों को कर सकते हैं आसान। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई ज़रूर कमेंट करें। तो चलिए वीडियो फटाफट स्टार्ट करते हैं। टिप नंबर वन है, हम लोग मार्केट से बहुत सारी मिर्च लेके आ जाते हैं लेकिन इसे हम ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं कर पाते हैं। उसके लिए हमें क्या करना होगा, हरी मिर्च को अच्छी तरीके से वॉश कर लेना है, ड्राई कर लेना है। उसके बाद जो इसकी डंडियाँ होती हैं इसे हम तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद जो ये हरी मिर्च है ना वो जल्दी ख़राब नहीं होती। इसकी जो डंडियाँ हैं इसे बिल्कुल ना फेंकें, ये भी बहुत ही काम आती है। इसके बाद टिप नंबर टू है, जब कभी हम आइसक्रीम लेके आते हैं इसके कंटेनर होते हैं, इसे आप बहुत ही अच्छी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। इस कंटेनर को हमने अच्छी तरीके से वॉश करके ड्राई कर लिया है। अब हमें कंटेनर में नैपकिन लगाना है और जो हमने हरी मिर्च रखी थी इसे इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। नैपकिन से इसे कवर कर देंगे, फिर बॉक्स को हम बंद कर देंगे। बंद करके आप फ्रिज में रख लीजिए। जब कभी आपको यूज़ करना है बस बॉक्स को ओपन करना है, इसमें से हरी मिर्च निकालना है। इससे क्या होता है, जो नैपकिन लगाने से इसके अंदर अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर रह जाता है वो इसको एब्जॉर्ब कर लेता है और ये हरी मिर्च सात से आठ दिन तक ख़राब नहीं होती। अब ये जो हरी मिर्च की डंडियाँ थी इसे भी आप यूज़ में ला सकते हैं। ये बहुत ही काम की चीज़ होती है, इसे कभी ना फेंकें। जब कभी हम टमाटर मार्केट से लेके आते हैं वो जल्दी से पक जाते हैं, ख़राब हो जाते हैं। उसके लिए क्या करना है, इसके साथ अगर आप हरी मिर्च की डंडियाँ रख देंगे तो ये टमाटर जल्दी ख़राब नहीं होंगे, बहुत ही ज़्यादा दिन तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। टिप नंबर फोर है जो हमारे बहुत ही काम आने वाली है और हमारे टाइम की भी बचत करेगी। किचन में इतने काम होते हैं कि हमारा टाइम कैसे निकल जाता है हमें पता ही नहीं चलता है, तो उस टाइम को आप कैसे बचा सकते हैं। लहसुन को छीलने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। जब कभी हम सब्ज़ी बनाते हैं तो इसे हमें बार-बार छीलना पड़ता है। उसके लिए क्या करना होगा, हमें बहुत सारे लहसुन हम छील के रख लेंगे और उसको रखने के लिए आपको क्या करना होगा, इसे स्टोर कैसे रखें जिससे कि ये ख़राब ना हो। उसके लिए क्या करना है, आपको सारे लहसुन को पहले अच्छी तरीके से छील लीजिए। छीलने के बाद जब कभी हम मिठाई लेके आते हैं और गुलाब जामुन लेके आते हैं तो ऐसे कंटेनर हमें मिलते हैं, तो इस कंटेनर को बिल्कुल ना फेंकें। इसे अच्छी तरीके से वॉश कर लीजिए, ड्राई कर लीजिए। अगर आपको कोई भी चीज़ रखनी है उसे उसमें तो उसको आपको पहले ड्राई करना होगा वॉश करने के बाद। उसके बाद इसमें नैपकिन लगा दीजिए। अब हमने जो लहसुन छील के रखा वो हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। इसे एक और नैपकिन से अच्छी तरीके से कवर कर देंगे जिससे कि इसके अंदर अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर रह भी जाता है तो वो ये एब्जॉर्ब कर लेगा। उसके बाद आप इसे कवर करके स्टोर करके सात से आठ दिन तक रख सकते हैं। जब कभी आपको यूज़ करना है निकालिए और यूज़ कर लीजिए। टिप नंबर फाइव है, कभी हम ट्रैवल में जाते हैं तो हमें हमारा डर बना रहता है कि हमारे पर्स से कोई चीज़ निकल ना जाए, कोई हमें चोरी ना कर ले, तो इसके लिए आपके लिए बहुत ही अच्छी टिप है। इसके लिए आपको लेना है सेफ्टी पिन। हाँ, ये वही सेफ्टी पिन है जो हम कपड़े में यूज़ करते हैं। तो उसे क्या करना है, दोनों जो ज़िप है, ज़िप को लॉक करने के लिए आपको यूज़ करना होगा, दोनों ज़िप को फंसाना है और इस पिन को लॉक कर देना है। लॉक करने से ये बैग जो है एकदम सेफ़ हो जाएगा, कोई अगर चोरी भी करना चाहे तो नहीं कर सकता है, अगर करेगा तो आपको पता चल जाएगा। तो बहुत ही यूज़फुल टिप है ये, ट्रैवल के लिए ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। कौन सी टिप आपको सबसे ज़्यादा पसंद आई ज़रूर कमेंट करें। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर कीजिएगा। अब मैं मिलूंगी अपनी एक नई रेसिपी के साथ, तब तक देखते रहिए Chef poonam GHAR KI RASOI।